तो hello student, welcome back to my channel Samrat academy. तो दोस्तों मेरा नाम आकाश और जैसा कि आप लोग सभी जानते हैं कि कल हमने यहाँ तक क्वेश्चन आप लोगों का सत्तर में सत्तर में जो बिल्कुल हम लोग करा रहे थे हिंदी का, तो यहाँ तक हो गया था, प्रश्न चार तक हो गया था। अब हम लोगों को करना है प्रश्न पाँचवा। प्रश्न पाँचवा पूछता है कि लेखक का जीवन परिचय। देखिए पाँचवा में क ख दोनों रहता है, लेखक के जीवन परिचय पूछेगा और आपका कवि का जीवन परिचय पूछेगा। तीन लेखक का जीवन परिचय और तीन कवि का जीवन परिचय। और 2022 बोर्ड एग्जाम में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लोगों के जीवन परिचय पूछे जाएगा वहीं से स्टार्ट करेंगे। आज की वीडियो में पूरा आप लोगों का हिंदी समाप्त हो जाएगा। प्रश्न नंबर पांचवा देखेंगे, प्रश्न नंबर छठवां पूरा का पूरा ग्रामर देखने वाले हैं इसके, जितना भी खंड काव्य मतलब जितना भी है सब कुछ आप लोगों का सत्तर में सत्तर मार्क्स पूरा बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए प्रश्न नंबर पांचवा आपके एग्जाम में आएगा कि लेखक का जीवन परिचय पूछेगा, तो कुछ महत्वपूर्ण लेखक का जीवन परिचय बता देता हूँ, बस उसके बाहर नहीं जाएगा। ठीक है, और बहुत हमने शॉर्ट तरीके से लिखा है और इसी प्रकार आपको भी लिखना है। चलिए देखिए, पहला है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। ठीक है, ये तो पहला आपको तैयार करके ही जाना है, इनका आपको जीवन परिचय किसी कीमत पे तैयार करके जाना है। तो क्या लिखेंगे जीवन परिचय, हेडिंग डालेंगे ब्लैक पेन से जीवन परिचय लिखेंगे कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म जो अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बस्ती जिले के अगोना नामक ग्राम में हुआ था और इनके पिता का नाम था चंद्रबली शुक्ल। चंद्रबली शुक्ल, इसको देखिए ब्लैक पेन से हाईलाइटेड कर देना आप लोगों को। ठीक है, इंटरमीडिएट में आते ही इनकी पढ़ाई छूट गई और यह सरकारी नौकरी करने लगे, किंतु स्वाभिमान के कारण यह नौकरी छोड़कर कहाँ पे मिर्जापुर के मिशन स्कूल में चित्रकला अध्यापक हो गए। हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत भाषा, उर्दू, फारसी आदि भाषाओं का ज्ञान उन्होंने स्वाध्याय से प्राप्त किया, मतलब अपने से ही पढ़ के उन्होंने प्राप्त किया। ठीक है, फिर बाद में काशी नगरी प्राचीन सभा काशी से जुड़कर इन्होंने शब्द सागर के सहायता संपादक का कार्यभार संभाला और इन्होंने काशी विश्वविद्यालय में हिंदी विभागाध्यक्ष का पद भी सुशोभित किया। ठीक है, शुक्ल जी ने लेखन का शुभारंभ कविता से किया था और नाटक लेखन की ओर भी इनकी रुचि रही, पर इनकी प्रखर बुद्धि इनको निबंध लेखन एवं आलोचना की ओर ले गई। निबंध लेखन और आलोचना के क्षेत्र में इनका जो सर्वोपरि स्थान आज तक बना हुआ है। आगे बात करेंगे कि जीवन के अंतिम समय तक साहित्य साधन साधना करने वाले शुक्ल जी का निधन कब उन्नीस सौ इकतालीस में हुआ था। ठीक है, उनकी जो महत्वपूर्ण रचना है, शुक्ल जी की विलक्षण प्रतिभा के धनी थे, इनकी रचनाएं निम्नलिखित है। कौन कौन? तो निबंध में निबंध उनके महत्वपूर्ण था, चिंतामणि, इसके दो भाग था, विचार विधि। ठीक है, इसके बाद लिखेंगे इधर आलोचना इनकी महत्वपूर्ण, रस मीमांसा, त्रिवेणी, सूर तुलसी और जायसी पर आलोचनाएं उन्होंने लिखी थी। इतिहास, हिंदी साहित्य का इतिहास उन्होंने उनका था। संपादन तुलसी ग्रंथावली, जायसी ग्रंथावली, हिंदी शब्द सागर, नागरी प्रचारणी, पत्रिका, भ्रमर गीत, सा, सार, आनंद कादम्बरी, यह उनके संपादक हैं। ठीक है, संपादन क्लियर हो गया। तो यहाँ तक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जीवन परिचय ऐसे ही आपको इतना ही छोटा लिखेंगे पूरा का पूरा नंबर मिल जाएगा। दूसरा जो कि तैयार करके आपको 2022 बोर्ड एग्जाम में जाना है वो है जयशंकर प्रसाद जी का। ठीक है, तो हेडिंग डालेंगे आप ब्लैक पेन से जीवन परिचय। ठीक है, लिखेंगे जयशंकर प्रसाद बहुमुखी प्रतिभा के धनी साहित्यकार थे। उनका जन्म 1800 ईस्वी में काशी सुगनी साहू नामक प्रसिद्ध वैश्य परिवार में हुआ था। उनके यहाँ तम्बाकू का व्यापार होता था। उनके पिता देवी प्रसाद और पितामह शिवरत्न साहू थे। इनके पितामह परम शिव भक्त और दयालु थे। उनके पिता भी अत्यधिक उदार और साहित्य प्रेमी थे। प्रसाद जी का बचपन सुखमय था। बाल्यकाल में ही उन्होंने अपनी माता के साथ धारा क्षेत्र, ओंकारेश्वर, पुष्कर, उज्जैन और व्रज आदि तीर्थों की यात्राएं की। यात्रा से लौटने के बाद पहले उनके पिता का और फिर चार वर्ष पश्चात चार वर्ष पश्चात ही उनकी माता का निधन हो गया। प्रसाद जी का शिक्षा दीक्षा और पालन पोषण का प्रबंधन उनके बड़े भाई कौन शंभू रत्न ने किया और क्वींस कॉलेज में उनका नाम लिखवाया, किंतु उनका मन वहाँ न लगा। उन्होंने अंग्रेजी और संस्कृत का अध्ययन स्वाध्याय से घर पे ही प्राप्त किया। उनमें देखिए इसके नीचे लिखना है, उनमें अंग्रेजी और संस्कृत का अध्ययन स्वाध्याय से घर पे ही किया। उनमें बचपन से ही साहित्य अनुराग था। वे साहित्य पुस्तकें पढ़ते और काव्य रचना करते रहे। पहले तो उनके भाई काव्य रचना में बाधा डालते रहे, परंतु जब उन्होंने देखा कि प्रसाद जी का मन काव्य रचना में अधिक लगता है, तब उन्होंने पूरी स्वतंत्रता उन्हें दे दी। प्रसाद जी स्वतंत्रता रूप से काव्य रचना के मार्ग पर बढ़ने लगे। इसी बीच उनके बड़े भाई शंभू रत्न जी का निधन हो जाने से घर की जो स्थिति है खराब हो गई, व्यापार भी नष्ट हो गया। मैतृक संपत्ति बेचने से कर्ज से मुक्ति तो मिली, पर वे क्षय रोग का शिकार हो गए। मात्र सैंतालीस वर्ष की आयु में 15 नवंबर उन्नीस सौ सैंतीस को इस संसार से विदा हो गए। देखिए उनकी महत्वपूर्ण रचना है, उनकी महत्वपूर्ण रचना थे चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त और ध्रुव स्वामिनी। काव्य उन्होंने लिखा था आंसू, कामायनी, चित्राधार, लहर और झरना उनकी महत्वपूर्ण काव्य थी। कहानी भी उन्होंने लिखा था जैसे आंधी, इंद्रजाल, छाया प्रतिध्वनि, ये महत्वपूर्ण उनकी कहानियाँ थी। उपन्यास भी उन्होंने लिखा था तितली हुआ, कंकाल हुआ और इरावती, यह उनके महत्वपूर्ण उपन्यास है। नाटक भी उन्होंने लिखा था, कौन कौन सा नाटक लिखा था? सज्जन, कल्याणी परिणय, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, अजातशत्रु, प्रायश्चित जन जनजय का नायक, विशाखा, ध्रुव स्वामिनी आदि, ये कुछ महत्वपूर्ण इनका नाटक था। ठीक है, यहाँ तक चीज़ें क्लियर है आप लोगों को, बताइए कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए।
चलिए यहाँ तक क्लियर हो गया। आगे हम बढ़ेंगे, आगे है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का, ठीक है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का आपको याद करके जाना है। तो जीवन परिचय हेडिंग डालेंगे, आप ब्लैक पेन से लिखेंगे कि सफल राजनीतिज्ञ और प्रतिभा संपन्न साहित्यकार देश रत्न डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म जो हुआ था वो अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बिहार राज्य के छपरे जिले के जीरादेई नामक स्थान पर हुआ था। इनके पिता का नाम महादेव सहाय था। इनका परिवार गांव के संपन्न और प्रतिष्ठित कृषक परिवारों में से था। ये अत्यंत मेधावी छात्र थे। इन्होंने कलकत्ता, जो कि वर्तमान में कोलकाता के नाम से जाना जाता है, विश्वविद्यालय से एमए और कानून की डिग्री एलएलबी की परीक्षा उत्तीर्ण की। सदैव प्रथम श्रेणी में सदैव प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होने वाले राजेंद्र प्रसाद ने मुजफ्फरपुर के एक कॉलेज में अध्यापन कार्य किया। इन्होंने सन 1911 में वकालत शुरू की और सन 1920 तक कलकत्ता और पटना में वकालत का कार्य किया। उसके पश्चात वकालत छोड़कर देश सेवा में लग गए। इनका झुकाव प्रारंभ से ही राष्ट्रीय सेवा की ओर था। सन 1917 में गांधी जी के आदर्शों और सिद्धांतों से प्रभावित होकर उन्होंने चंपारण के आंदोलन में सक्रिय भाग लिया और वकालत छोड़कर पूर्णराज से राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम में कूद पड़े। अनेक बार जेल की या, यातनाएं भी होगी। उन्होंने विदेश जाकर भारत के पक्ष को विश्व के सम्मुख रखा। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तीन बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सभापति और सन उन्नीस सौ बासठ तक भारत के राष्ट्रपति रहे। सदा जीवन उच्च विचार उच्च विचार इनके जीवन का मूल मंत्र था। सन उन्नीस सौ बासठ में इन्हें भारत रत्न से अलंकृत किया गया और जीवन पर्यंत हिंदी और हिंदुस्तान की सेवा करने वाले डॉक्टर प्रसाद जी का जो देहावसान हुआ 28 फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ में हो गया। ठीक है, चलिए हेडिंग डालेंगे रचनाएं। लिखेंगे कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की प्रमुख रचनाएं निम्नलिखित हैं। कौन कौन? तो भारतीय शिक्षा, गांधी जी की देन, शिक्षा और सांस्कृतिक साहित्य, मेरी आत्मकथा, बापूजी के कदमों में, मेरी यूरोप यात्रा, संस्कृत का अध्ययन, चंपारण में महात्मा गांधी और खादी अर्थशास्त्र आदि इनकी कुछ महत्वपूर्ण रचनाएं थी। तो ये तो अभी थे आप लोगों की कौन लेखक के जीवन परिचय। अभी हमने किसका देखा, लेखक का जीवन परिचय कंप्लीट हो गया, जो कि तीन नंबर क्या आता है, तीन हमने लेखक का जीवन मोस्ट इंपोर्टेंट बताया, जो कि दो हज़ार बाईस बोर्ड में पूछेगा। देखिए मॉडल पेपर में आचार्य रामचंद्र शुक्ल और जयशंकर प्रसाद का दिया है। ठीक है, एक हमने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी इसमें इंक्लूड कर दिया, बाहर कहाँ से जाएगा, कहीं से नहीं जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार कवि का जीवन परिचय पूछता है। तो कल ये देखिए सबसे पहले कौन से कवि का आपको जीवन परिचय याद करके जाना है, तो वह है पहले सूरदास। इनका तो किसी कीमत पे याद होना ही चाहिए आप लोगों को। सूरदास हेडिंग डालिए जीवन परिचय।
लिखेंगे कि भक्तिकालीन महाकवि सूरदास का जन्म रूनकता नामक ग्राम में चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में पंडित रामदास जी के घर में हुआ था। पंडित रामदास सारस्वत ब्राह्मण थे। कुछ विद्वान सिंह नामक स्थान को सूरदास का जन्म स्थल मानते हैं। सूरदास जन्म से अंधे थे या नहीं, इस संबंध में भी विद्वानों में क्या थे, मतभेद थे। ठीक है, विद्वानों का कहना है कि जो बाल मनोवृत्तियां एवं चेष्टाओं का जैसा सूक्ष्म वर्णन कोई जन्मांध व्यक्ति कर ही नहीं सकता, इसलिए ऐसा प्रतीत होता है कि वे संभवतः बाद में अंधे हुए होंगे। वे हिंदी भक्त कवियों में शिरोमणि माने जाते हैं। ठीक है, चलिए फिर लिखेंगे आगे यहाँ पे कि सूरदास जी एक बार वल्लभाचार्य जी दर्शन के लिए मथुरा के गौ घाट आए और उन्हें स्वरचित एक पद गाकर सुनाया। वल्लभाचार्य ने तभी उन्हें अपना शिष्य बना लिया। सूरदास जी की सच्ची भक्ति और पद रचना की निपुणता देखकर वल्लभाचार्य ने उन्हें श्रीनाथ मंदिर का कीर्तन भार सौंप दिया। तभी से वह मंदिर उनका निवास स्थल बन गया। सूरदास जी की विवाहित थे तथा विरक्त होने के पहले वे अपने परिवार के साथ ही रहते थे। वल्लभाचार्य जी के संपर्क में आने से पहले सूरदास जी दीनता के पद गाया करते थे तथा बाद में अपने गुरु के कहने पर कृष्ण लीला का गान करने लगे। सूरदास जी की मृत्यु पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में गोवर्धन के पास परसौली नामक ग्राम में हुई थी। उनकी काव्य कृतियां कुछ महत्वपूर्ण हैं, जैसे सूर सागर, सूर सरावली और साहित्य लहरी कुछ महत्वपूर्ण काव्य कृतियां हैं। ठीक है, चलिए यहाँ तक क्लियर हो गया। तो पहला आप सूरदास का आपको मालूम चल गया ना। चलिए दूसरा जो कि जीवन परिचय आपको याद करके जाना है वो तुलसीदास जी का है। ठीक है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इतना याद कर लेंगे तो इससे बाहर थोड़ी जाएगा आप लोगों का। गोस्वामी तुलसीदास जी का जीवन परिचय याद करके जाना है आप लोगों को। हेडिंग डालना है जीवन परिचय। लिखेंगे कैसे कि लोकनायक गोस्वामी तुलसीदास भारत के ही नहीं, भारत के ही नहीं संपूर्ण मानवता तथा संसार के कवि हैं। उनके जन्म से संबंधित प्रामाणिक सामग्री अभी तक प्राप्त नहीं हो सकी है। इनका जन्म पंद्रह सौ बत्तीस ईस्वी के भाद्रपद शुक्ल पक्ष एकादशी विक्रम संवत पंद्रह सौ उन्यासी स्वीकार किया गया किया गया है। तुलसीदास जी के जन्म और जन्म स्थान के संबंध को लेकर सभी विद्वानों में पर्याप्त मतभेद है। इनके जन्म के संबंध में एक दोहा प्रचलित है कि पंद्रह सौ चौवन बीसे कालिंदी के तीर और श्रावण शुक्ला सप्तमी तुलसी धर्यो शरीर। ठीक है, तुलसीदास का जन्म बांदा जिले के राजापुर गांव में माना जाता है। कहाँ? बांदा, बांदा जिला के राजापुर गांव में माना जाता है। कुछ विद्वान इनका जन्म जो है ना स्थल एटा जिले में, एटा जिले के सोरो नामक स्थान को मानते हैं। तुलसीदास जी की सरयूपारीण ब्राह्मण थे। इनके पिता का नाम आत्माराम दुबे था, आत्माराम दुबे था और इनके माता का जो नाम था हुलसी था। कहा जाता है कि अभुक्त मूल नक्षत्र में जन्म होने के कारण इनके माता पिता ने इन्हें बाल्यकाल में ही त्याग दिया था और इनका बचपन अनेक कष्टों के बीच व्यतीत हुआ। इनका पालन पोषण प्रसिद्ध संत नरहरि नरहरिदास ने किया और उन्हें ज्ञान एवं भक्ति की शिक्षा प्रदान की। इनका विवाह जो हुआ था पंडित दीनबंधु पाठक की पुत्री रत्नावली से हुआ था और इन्हें अपनी पत्नी से इन्हें अपनी पत्नी से फिर लिखेंगे आगे यहाँ से, पत्नी से अत्यधिक प्रेम था और उनके सौंदर्य रूप के प्रति वे अत्यंत आसक्त थे। एक बार इनकी पत्नी बिना बताए मायके चली गई, तभी अभी अर्धरात्रि में आंधी तूफान का सामना करते हुए उनके पीछे पीछे ससुराल जा पहुँचे। इस पर उनकी पत्नी ने उनकी भर्त्सना करते हुए कहा कि लाज न आई आपको दौरे आए हूँ साथ। पत्नी के इस फटकार ने तुलसीदास जी को सांसारिक मोह माया से विरक्त कर दिया और उनके हृदय में श्री राम के प्रति भक्ति भाव जागृत हो उठा। तुलसीदास जी ने अनेक तीर्थों का भ्रमण किया और यह राम के अनंत भक्त बन गए। इनकी जो भक्ति है दास से भाव की थी और पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में इन्होंने अपने सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य रामचरितमानस की रचना की तथा मानव जीवन के सभी उच्चादर्शों का समावेश करके इन्होंने राम को मर्यादा पुरुषोत्तम बना दिया और सोलह सौ तेईस ईस्वी में काशी में इनका क्या हो गया, निधन हो गया। इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं जो हैं वह वैराग्य संदीपनी, रामचरितमानस, गीतावली, विनय पत्रिका, दोहावली और कवितावली है। इनकी महत्वपूर्ण रचना है। ठीक है, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं आप लोगों को, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए यहाँ तक चीज़ें हैं तो आगे बढ़ चलते हैं। इनका भी जीवन परिचय आप तुलसीदास का भी हो गया। ठीक है, अगला जो है सुमित्रानंद पंत जी का आपको याद करके जाना है। तीन कवि के और तीन लेखक के, तीन लेखक का बता दिया, तीन कवि का कंप्लीट होने वाला है। सुमित्रानंदन पंत जी, आपको हेडिंग डालना है जीवन परिचय। क्या लिखेंगे कि कविवर सुमित्रानंद पंत का जन्म जो हुआ था वो 20 मई 1900 को अल्मोड़ा के निकट कौसानी ग्राम में हुआ था। इनके पिता का नाम था पंडित गंगादत्त था। जन्म के छः घंटे पश्चात ही इनकी माता स्वर्ग सिधार हो गई और अतः इनका जो लालन पालन पिता तथा दादी ने किया। इनकी जो प्रारंभिक शिक्षा थी वो कौसानी थी, मतलब उनकी प्रारंभिक शिक्षा कौसानी गांव में तथा उच्च शिक्षा का पहला जो चरण था वो अल्मोड़ा में और बाद में बनारस के क्वींस कॉलेज से हुआ। इनका काव्यगत सृजन यहीं से प्रारंभ हुआ। इन्होंने स्वयं ही अपना नाम गुसाई दत्त से बदलकर सुमित्रानंद पंत रख लिया। ठीक है, आगे है काशी में पंत जी का परिचय सरोजनी नायडू तथा रविंद्रनाथ टैगोर के काव्य के साथ साथ अंग्रेजी की रोमांटिक कविता से हुआ और यहीं पर इन्होंने कविता प्रतियोगिता में भाग लेकर प्रशंसा प्राप्त की। सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित होने पर इनकी जो रचनाओं ने काव्य मर्मज्ञों के हृदय में अपनी धाक जमा ली। वर्ष 1950 में यह ऑल इंडिया रेडियो के परमदाता पद पर नियुक्त हुए और वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन तक प्रत्यक्ष रूप से रेडियो पे संबंध रहे। यह छायावादी के प्रमुख स्तंभों में से एक। इन्होंने वर्ष 1916 से 1977 तक साहित्य सेवा की और अट्ठाईस अट्ठाईस दिसंबर अट्ठाईस दिसंबर 1977 को प्रकृति का यह सुकुमार कवि पंचतंत्र में पंचतंत्र में विलीन हो गया। ठीक है, इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं पंत जी की कृतियां निम्नलिखित हैं। कौन कौन? पहला काव्य, काव्य में वीणा, ग्रंथि, पल्लव, गुंजन, स्वर्ण किरण, युगांत, युगवाणी, लोकायतन, चिदम्बरा, ये उनके महत्वपूर्ण काव्य है। नाटक उन्होंने महत्वपूर्ण लिखा था था पहला रचत रश्मि, रचत रश्मि, शिल्पी, ज्योत्सना, ये महत्वपूर्ण उनके नाटक है। उपन्यास उनके महत्वपूर्ण था। हार पंत जी का अन्य रचना है पर देखिए पल्लाविनी, अतिमा, युगपथ, रीता, स्वर्ण किरण, उत्तरा, कला और बूढ़ा चांद, शिल्पी, स्वर्ण धूलि आदि, ये महत्वपूर्ण उनकी क्या थी, उपन्यास था। तो जैसा कि देखा आपने यहाँ पे प्रश्न पांचवा भी कंप्लीट हो गया। ठीक है, क्या महत्वपूर्ण लेखक का नाम, महत्वपूर्ण कवि का पुस्तक जीवन परिचय क्लियर हो गया। अब छठवां पुस्तक निम्नलिखित में से किसी एक का संदर्भ संदर्भ हिंदी में अनुवाद कीजिए। ये संस्कृत का गद्यांश और पद्यांश है। संस्कृत का क्या है, गद्यांश और पद्यांश है। चलिए अब हम कुछ महत्वपूर्ण आपको बताएंगे कि संस्कृत का गद्यांश और पद्यांश, और इससे बाहर बोर्ड एग्जाम में नहीं जाएगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यहीं से प्रश्न बनने वाले हैं, आराम से सत्तर में सत्तर नंबर आप लोग का क्लियर हो जाएगा। चलिए देखते हैं। चलिए संस्कृत के गद्यांश एवं पद्यांश देखने वाले महत्वपूर्ण, ठीक है, तीन गद्यांश बताऊंगा, तीन पद्यांश, इससे बाहर तो बोर्ड एग्जाम में जाएगा ही नहीं। ठीक है, चलिए पहला गद्यांश जो कि आपको किसी कीमत पर तैयार करके जाना है कि वाराणसी सुविख्याता प्राचीन नगरी इयम विमल सलिल रणत्या गड्यायम कुलम स्थिता अस्या घटनायम वल्याकृतीय पटकृतीय धवलायम चंद्रिकायम बहुराजते अगणिताय पर्यटकाय सुदुर्भयम देशेभ्यम नियतम अत्र आयान्ति अस्या घटनायम च शोभायम विलोक्य याम बहु प्रसन्ति। देखिए आप थोड़ा संस्कृत है, थोड़ा पढ़ने में डिफिकल्ट होता है, ठीक है, तो ये आपको तो दिया देगा आपको एग्जाम में, एग्जाम में आपको दिया रहेगा गद्यांश, और इसका आपको क्या लिखना पड़ेगा, संदर्भ लिखना पड़ेगा, इसका आपका प्रसंग लिखना पड़ेगा, फिर इसका अनुवाद लिखना पड़ता है। तो ये आपको एग्जाम में दिया रहेगा। ये बहुत ही ज़्यादा एमपी में बता रहा हूँ, इसको किसी कीमत पर तैयार कर लीजिएगा। देखिए संदर्भ कैसे लिखेंगे इसका कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के वाराणसी पाठ से क्या है, उद्धृत है। ठीक है, और प्रसंग लिखेंगे कि इस गद्यांश में वाराणसी की ऐतिहासिकता तथा अवस्थिति के विषय में बताया गया है, ये प्रसंग में लिखना है। अनुवाद लिखेंगे इसका कि वाराणसी बहुत प्रसिद्ध प्राचीन नगरी है और यह स्वच्छ जल की तरंगों से युक्त गंगा के किनारे स्थित है।
इसके घाटों के घुमावदार पंक्ति श्वेत चांदनी में बहुत सुंदर लगती है। असंख्य यात्री भ्रमण करने के लिए दूर देशों से प्रतिदिन यहाँ आते हैं और इसके घाटों की शोभा देखकर इसकी प्रशंसा करते हैं। ठीक है, तो ये आपका महत्वपूर्ण आपका पहला गद्यांश कंप्लीट होता हुआ। गद्यांश में संदर्भ हमने बता दिया, प्रसंग बता दिया, अनुवाद बता दिया। ठीक है, वेरी वेरी मोस्ट इसको तैयार कर लीजिएगा। दूसरा जो कि गद्यांश इसी चैप्टर का जो कि आपको तैयार करके जाना है, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इससे बाहर नहीं जाएगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कि इयम नगरी विविधतरमण सड़स्थली। देखिए थोड़ा पढ़ने में डिफिकल्ट होगा, थोड़ा मिस्टेक होगा तो क्षमा चाहता हूँ मैं आप लोगों से, क्योंकि संस्कृत है। षडमस्थली महात्मा बुद्धम तीर्थगढ़म पार्श्वनाथ षड्गाचार्य कबीर गोस्वामी तुलसीदास अन्य च बहम मत, मत, महात्मान। अत्राग्य स्वीयान विचारन प्रसार्यनं क न केवल दर्शने साहित्य धर्मे अपितु कलाक्षेत्रेपि इयं नगरी विधनायं कलानां शिल्पानां कृत्य लोके विश्रुता। अत्रत्यता कौशल साटिकाय देशे देशे सर्वत्र स्पहन्ते। अत्यतता प्रस्तर मूर्त्य प्रातीर्था इयम प्रातीर्था के बाद लिखिए इयम निजा प्राचीन परंपरा इदानीमपि इदानीमपि परिपालयति। देखिए ये बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट वर्ड होते हैं, पढ़ने में थोड़ा दिक्कत होता है, लेकिन ये याद थोड़ी करके आपको जाना है, ये तो आपको पेपर में मिलेगा ना, इसको थोड़ी याद कर, इसका तो अनुवाद आपको हिंदी में अनुवाद याद करके जाना है, ये तो आपको पेपर में लिखा लिखा मिलेगा, तो कोई दिक्कत नहीं, बस इसको आप देख लीजिए कि हाँ अगर ये आएगा तो इसका व्याख्या कैसे करेंगे, इसका संदर्भ कैसे लिखेंगे, प्रसंग कैसे लिखेंगे। ठीक है, नोट कर लीजिए इसको। इसके नीचे हम लिखेंगे संदर्भ, तो भाई संदर्भ में वो इसी चैप्टर से लिया तो वही लिखूंगा कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के वाराणसी पाठ से क्या है उद्धृत है। प्रसंग में भी कि इस गद्यांश में वाराणसी की ऐतिहासिक तथा अवस्थिति के विषय में बताया गया है, मतलब संदर्भ और प्रसंग दोनों से भी रहेंगे, अनुवाद चेंज हो जाएगा। अनुवाद में लिखेंगे कि वह नगरी विविध धर्मों के मिलन का स्थान रही है। महात्मा बुद्ध, तीर्थकर पार्श्वनाथ, शंकराचार्य, कबीर, गोस्वामी तुलसीदास और दूसरे बहुत से महात्माओं ने यहाँ आकर अपने विचारों को फैलाया, अर्थात अपने विचारों का प्रसार किया। केवल दर्शन, साहित्य और धर्म में ही नहीं, अपितु कला के क्षेत्र में भी यह नगरी विविध कलाओं और शिल्पों के लिए संसार में क्या है, प्रसिद्ध है। यहाँ की रेशमी साड़ियाँ देश विदेश में सभी जगह पसंद की जाती हैं और यहाँ की पत्थर की मूर्तियाँ प्रसिद्ध हैं और यह अपनी प्राचीन परंपरा का इस प्रकार इस समय भी इस समय भी पालन कर रही है, इस समय भी पालन कर रही है। तो देखिए दूसरा महत्वपूर्ण आप लोगों का गद्यांश था संस्कृत का, आई होप क्लियर हो गया होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों। किसको संस्कृत के गद्यांश में दिक्कत होता है, आज के बाद दिक्कत नहीं होगी, पूरा का पूरा नंबर आपको उठा के ले आएंगे। ठीक है, तीसरा देखिए, तीसरा जो कि महत्वपूर्ण आप लोगों का गद्यांश जो कि तैयार करके जाना है वह है हतोवा प्रापस्यै स्वर्ग जित्वा वा भोचस्य महिम निराशीर्निर्ममो भूत्वा युधस्व विगतो ज्वर। ठीक है, अब इसका संदर्भ लिखेंगे, वेरी वेरी महत्वपूर्ण आप लोगों का ये क्या है गद्यांश, इसको तैयार करके जरूर जाना आप लोगों को 2022 बोर्ड एग्जाम में। संदर्भ लिखेंगे, प्रस्तुत नाट्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के वीर वीरण पूजते पाठ से उद्धृत है। वीर वीरण पूजते जो पाठ है उससे क्या है, उद्धृत है। और प्रसंग में लिखेंगे कि इस नाट्यांश में संदेश दिया गया है कि शत्रुता होने पर भी एक वीर को दूसरे वीर के साथ वीरोचित व्यवहार ही करना चाहिए। ये प्रसंग में लिखना है। अनुवाद इसका लिखेंगे, अनुवाद में सिकंदर कह रहा है तुम मेरा भारत पर विजय प्राप्त करना कठिन है। पुरुराज कहते हैं केवल कठिन ही नहीं असंभव ही है। सिकंदर क्रोध से बोलते हैं कि दुष्ट, क्या तू नहीं जानता कि इस समय तू विश्व विजेता सिकंदर के सामने खड़ा है? पुरुराज कहते हैं कि जानता हूँ, किंतु सत्य तो सत्य ही है। यवनराज हम भारतवासी गीता के संदेश की नहीं भूलते हैं। सिकंदर कहता है तो क्या है तुम्हारी गीता का संदेश? पुरुराज कहता है कि सुनो, यदि युद्ध में मारे गए तो तुम स्वर्ग स्वर्ग को प्राप्त करोगे अथवा जीत गए तो पृथ्वी के राज्य को भोगोगे। इसलिए तुम इच्छा रहित, ममता रहित और संताप रहित होकर युद्ध करो। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण आप लोगों का क्या था, गद्यांश था। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कोई भी डाउट आप लोगों को नहीं होगा। चलिए अगला देख लेते हैं। देखिए अगला जो मैं लिया हूँ वो भी आपका वीर वीरण पूजते से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। नोट कीजिए कि पुरुराज श्रियताम हतो वा प्राप्तयसी स्वर्ग जित्वा वा भोच्यसे महिम निराशीर्मय भूतवा युधस्व विगतो ज्वर। चलिए नोट कर लीजिए इसको। अब इसके नीचे संदर्भ लिखेंगे। संदर्भ क्या है कि प्रस्तुत नाट्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के वीर वीरेन पूजते पाठ से उद्धृत है। इसके बाद इसका प्रसंग लिखेंगे कि इस नाट्यांश में संदेश दिया गया है कि शत्रुता होने पर भी एक वीर को दूसरे वीर के साथ वीरोचित व्यवहार ही करना चाहिए। अनुवाद, अनुवाद लिखेंगे इसका। अनुवाद है कि पुरुराज सुनो, यदि तुम युद्ध में मारे गए तो तुम स्वर्ग को प्राप्त करोगे अथवा जीत गए तो पृथ्वी के राज्य को भोगोगे। इसलिए तुम इच्छा रहित, ममता रहित और संतान पर रहित होकर युद्ध करो। ठीक है, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट आपका गद्यांश था, इसको क्लियर कर लीजिए। अगला गद्यांश जो है वो है प्रभुत्व ग्रामीण चैप्टर से, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। ठीक है, चलिए इसको तैयार कर लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा आईएमपी है। वह है कि नागरिका नागरिका बहुकाल यावत अचिंतमय परम प्रहेलिकाय उत्तरम दान्तु समर्थ न अभवत्, अतः ग्रामीणम अवदत् अहम प्रहेलिकाय उत्तरम न जानामि। इदं श्रुतता ग्रामीण अक्यत यदि भवान उत्तरम न जानाति।
तर्हि ददातु दस रूप्यकाणि, अतः क्लानमुखेन नागरिकेण समयानुसार दस रूप्यकाणि दत्तानि। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, नोट कर लीजिए। इसके नीचे सबसे पहले इसका संदर्भ लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के हिंदी के संस्कृत खंड काव्य से प्रभुत्व ग्रामीण पाठ से क्या है, उद्धृत है। इसके बाद लिखेंगे प्रसंग। इस गद्यांश में नागरिक के पहली का उत्तर न दे पाने का वर्णन किया गया है। ठीक है, क्या है तो अनुवाद इसका लिखेंगे कि नागरिक बहुत देर तक सोचता रहा, परंतु पहेली का उत्तर देने में समर्थ न हो, हो सका। अतः ग्रामवासी से बोला, मैं इस पहेली का उत्तर मैं इस पहेली का उत्तर नहीं जानता हूँ। यह सुनकर ग्रामवासी ने कहा, यदि आप इसका उत्तर नहीं जानते हैं तो दस रुपये दें। अतः मलिन मुख वाले नगरवासी के द्वारा शर्त के अनुसार दस रुपये क्या दे दिए गए। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आई होप क्लियर हो गया होगा प्रभुत्व ग्रामीण। इसके बाद भारतीय संस्कृति चैप्टर से लिया गया है महत्वपूर्ण आप लोगों का गद्यांश, जो कि आपको तैयार करके किसी कीमत पर बोर्ड एग्जाम में पहुंचना है। क्या है? अस्माक संस्कृत सदा गतिशील वर्धते, मानव जीवन संस्कृत उर्धतम ऐसा यथा समयम नवा नवम विचारधारा स्वीकरोवे नवा शक्ति च प्राप्नोति अब दुराग्रह नस्ति यत्र युगवती युत कल्याणकारी च दत्तत्र संघर्ष गृहीत भवन्ति यतस्या गतिशीलताया रहस्यं मानव जीवनं में शाश्वत मूल्य निहितम पदयता सत्यस्य प्रतिष्ठा समन्तभूतेषु समभाव विचारेषु औदार्य अराच्य दृढ़ता चेती। तो ये आप लोगों का लिखा हुआ मिलेगा, याद नहीं करना है तो आप लोगों को बुक में रहा, अब आपको पेपर आएगा उसमें दिया रहेगा। ठीक है, इसके नीचे आपको लिखना होगा इसका संदर्भ। संदर्भ लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड काव्य के भारतीय संस्कृति है नामक पाठ से क्या है, उद्धृत है। इसके बाद इसका प्रसंग लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश में भारतीय संस्कृति की गतिशीलता और उसके लचीलेपन के बारे में बताया गया है। अनुवाद लिखेंगे इसका कि हमारे संस्कृति सदा गतिशील रही है। मानव जीवन को मानव जीवन को शुद्ध करने के लिए यह समयानुसार नई नई विचार धारा को स्वीकार कर लेती है और नई भक्ति को प्राप्त करती है। इसमें दुराग्रह हष्ट धर्मिता नहीं है, जो कि मुक्ति संगत और कल्याण करने वाला है। वह इसमें हर्ष सहित ग्रहण किया जाता है। इसकी गतिशीलता का रहस्य मानव जीवन में सदा रहने वाले मूल्यों में स्थित है, जैसे कि आप कह सकते हैं सत्य का सम्मान, सभी प्राणियों के प्रति समान भाव, विचारों में उदारता और आचरण में दृढ़ता आता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे हमने इतना सारा मोस्ट इंपोर्टेंट आप लोगों को गद्यांश बता दिया, आई होप क्लियर हो गया होगा। ठीक है, गद्यांश तो देता है, ये देता है, गद्यांश के नीचे अथवा में पद्यांश भी बोलता है। ठीक है, तो आप चाहे गद्यांश कीजिए तो पद्यांश, तो गद्यांश तो हमने बहुत सारा इंपॉर्टेंट बता दिया। अब पद्यांश पे नंबर लगाते हैं। अब महत्वपूर्ण पद्यांश बताऊंगा, वही आपको बोर्ड एग्जाम में तैयार करके जाना है।
चलिए हेडिंग डालिए महत्वपूर्ण पद्यांश जो कि आपको तैयार करके जाना है। पहला है, बहुत ही ज़्यादा एमपी है कि बंधनम मरणम वापी जयो वासी पराजय उभयत्र समो वीर वीरभाव ही वीरता। बहुत ही ज़्यादा मोस्ट एमपी, इसको जरूर से तैयार करके आप जाइएगा, ठीक है। संदर्भ लिखेंगे इसका कि प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड खंड के वीर वीरण पूजते पाठ से अवतरित है। प्रसंग इसका लिखेंगे कि इसमें सिकंदर और पुरुराज के संवादों के द्वारा वीरता को परिभाषित किया गया है किया गया है। अनुवाद लिखेंगे कि बंधन हो अथवा मरण हो, जीत हो या हार हो, दोनों ही अवस्थाओं में वीर सम्मान रहता है। वीर भाव को एक ही वीरता कहते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको ये पद्यांश क्लियर हो गया होगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों। वेरी वेरी मोस्ट एमपी था, क्लियर हो गया ना। चलिए दूसरा जो कि पद्यांश आपको तैयार करके जाना है वो है कि सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चिद दुख भाग भवेत्। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट आपका पद्यांश है। संदर्भ लिखेंगे कि प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के भारतीय संस्कृति पाठ से क्या है, उद्धृत है, ठीक है। और इसका प्रसंग लिखेंगे यहाँ पे, प्रसंग यहाँ पे लिखें, प्रस्तुत श्लोक में भारतीयों की मूल भावना पर प्रकाश डाला गया है। अनुवाद लिखेंगे इसका कि सब सुखी हो, सब रोग रहित हो, सब कल्याण को देखे, अर्थात सभी का कल्याण हो, कोई भी दुखी न हो, अर्थात कोई भी दुख का भावी न बने। ये आपको अनुवाद में लिखना है, ठीक है। तो आई होप क्लियर हो गया दूसरा भी पद्यांश आप लोगों को। तीसरा मोस्ट एमपी पद्यांश आपको बताने वाला हूँ जो कि आपको किसी कीमत पर तैयार करके जाना है। क्या है कि कीनु हित्वा प्रियो भवति, किन्नु हित्वा न सोचति, किन्नु हित्वार्थवान भवन्ति, किन्नु हित्वा सुखी भवेत्। मानव हित्वा प्रियो भवति, क्रोध हित्वा न सोचति, काम हित्वार्थवान भवति, लोभ हित्वा सुखी भवेत्। बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट पद्यांश है, ठीक है। संदर्भ लिखेंगे कि प्रस्तुत श्लोक हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के जीवन सूत्राणी पाठ से क्या उद्धृत है, कौन, जीवन सूत्राणी पाठ से उद्धृत है। और इसका प्रसंग लिखेंगे कि इन श्लोकों में विभिन्न त्यागों के महत्व को दर्शाया गया है। अनुवाद लिखेंगे कि यक्ष मनुष्य क्या छोड़कर प्रिय हो जाता है, मनुष्य क्या छोड़कर शोक नहीं करता, मनुष्य क्या छोड़कर धनवान हो जाता है, मनुष्य क्या छोड़कर सुखी हो जाता है। युधिष्ठिर कहता है कि मनुष्य अहंकार को छोड़कर प्रिय हो जाता है, मनुष्य क्रोध को छोड़कर शोक नहीं करता, मनुष्य सदा कामना को छोड़कर धनवान हो जाता है और मनुष्य लोभ को छोड़कर सुखी हो जाता है, ठीक है। ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लोगों को तीन हमने महत्वपूर्ण पद्यांश बता दिया, तैयार कर लेंगे तो इससे बाहर नहीं जाने वाला है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। आई होप आप लोगों को यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, कोई भी डाउट आप लोगों को यहाँ तक नहीं होगा होगा, ठीक है। चलिए यहाँ तक क्लियर हो गया ना। तो अब देखिए प्रश्न नंबर सिक्स, महत्वपूर्ण संदर्भ का गद्यांश पूछता है पद्यांश, तो ये भी क्लियर कर लिया। प्रश्न सातवां देखिए, प्रश्न सातवां क्या पूछता है उसको देखते हैं प्रश्न सातवां है कि अपनी पाठ्य पुस्तक के कंठस्थ किया हुआ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। तो चलिए मैं आपको लोगों को श्लोक बता देता हूँ, दो महत्वपूर्ण श्लोक बता दूंगा, उसको याद करके आप बोर्ड एग्जाम में पहुंच जाइएगा, एक भी नंबर नहीं कटेगा। चलिए दो मैं आप लोगों को श्लोक बता देता हूँ, छोटा छोटा, दोनों याद कर लीजिएगा, दोनों में से कोई एक आ जाएगा तो आप लिख दीजिएगा। बंधम मरणम वापी जयो वापी पराजया उभयत्र समो वीर वीर भाव ही वीरता। ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल आप लोगों का श्लोक है, इसको दो लाइन का श्लोक लिखेंगे, दो नंबर मिल जाएगा आप लोगों का। दूसरा याद कर लीजिएगा, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। ये दोनों श्लोक हैं, दो श्लोक याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो दो याद रहेगा तो कोई भी आप एक आसानी से लिख पाएंगे। चलिए तो यहाँ श्लोक का भी काम खत्म हो गया, ठीक है। प्रश्न नंबर सातवां का क, प्रश्न नंबर सातवां का ख है कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी दो प्रश्नों को उत्तर संस्कृत में लिखिए, ठीक है। दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में लिखना है, संस्कृत का प्रश्न उत्तर पूछता है तो मैं आपको बताऊंगा वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो कि आपको तैयार करके जाना 2022 बोर्ड एग्जाम में संस्कृत के प्रश्न उत्तर। चलिए जो संस्कृत के प्रश्न उत्तर बता रहा हूँ, देखिए प्रश्न उत्तर संस्कृत के वही याद करके आपको 2022 बोर्ड एग्जाम में पहुंचना है, इससे बाहर नहीं जाएगा, इस ब्रांड की गारंटी मैं लेता हूँ, ठीक है। इस बात की गारंटी मैं लेता हूँ, इससे बाहर नहीं जाएगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आराम से बस पढ़ के आप पहुंचिए। पहला है वाराणसी नगरीय केसाम संडम स्थलीय अस्ति, तो लिखेंगे उत्तर के वाराणसी नगरीय विविधर्माण संडमस्थल अस्ति, ठीक है। थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा है पढ़ने में, ठीक है, लिखे आप नोट कर लीजिएगा अच्छे से इसको। कुत मरणम मंडलम भवति, तो आंसर होगा इसका वाराणसिया मरणम मंडल भवति। इतना आप याद कर लेंगे, जितना बता रहा हूँ इससे बाहर नहीं जाएगा, मैं जानता हूँ, ठीक है। तीसरा है वाराणसी नगरीय कुत्र स्थिता अस्ति, तो लिखेंगे, या तो इस प्रश्न को इस प्रकार भी पूछता है कि वाराणसी नगरी कस्याम कुले में स्थिता, दोनों प्रकार से पूछा जाता है। और उत्तर देंगे इसका कि वाराणसी नगरी गड्यायम कुले में स्थिता अस्ति। चलिए चौथा प्रश्न है वीर केन पूजते, वीर केन पूजते, तो उत्तर देंगे वीर वीरेण पूजते, वेरी मोस्ट एमपी है। चलिए पुरुराज केनम स युद्धतम अकरोत्, पुरुराज केन स युद्धतम अकरोत्, उत्तर क्या लिखेंगे पुरुराज अलछेन्द्रण स युद्धतम अकरोत्। इसके बाद है सिक्स अलछेन्द्र क आसित, क्या है अलछेन्द्र क आसित, उत्तर लिखेंगे कि पुरुराज कह आसित। इसके बाद सातवां है पदेन बिना की दूर याति, पदेन बिना किम दूर दूरम आती, तो लिखेंगे पदेन बिना पत्र दूर याति। इसके बाद है आठवां अमुखोडोपीय का स्फुटवक्ता भवति, तो लिखेंगे अमुखमपि पत्र अस्फुटवक्ता भवति। लिखेंगे नौवां ग्रामीणानां कयम उपासतः, तो लिखेंगे ग्रामीणानां के एकम नागरिक उपासत। ये क्या है प्रश्न नंबर नाइन, ठीक है। प्रश्न नंबर नौवें के बाद प्रश्न नंबर दसवां जो कि याद करके जाना है, चंद्रशेखर क आसित, तो उत्तर लिखेंगे चंद्रशेखर प्रसिद्ध क्रांतिकारी देशभक्त आसित। ग्यारह है भारतीय संस्कृति मूलनम किमस्ति, तो लिखेंगे विश्वस्य अस्पष्टता ईश्वरः एक एवं इति भारतीय संस्कृति मूलम अस्ति। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह, भारतीय संस्कृति की दृश्य वर्धते, तो लिखेंगे भारतीय संस्कृति सदा गतिशील वर्तते। इसके बाद प्रश्न तेरह, विश्वस्य अस्त्रष्टा क, तो लिखेंगे विश्वस्य अस्त्रष्टा ईश्वर एक एवं अस्ति, एवं अस्ति। फिर लिखेंगे चौदहवां कि भूमे गुरुतर किम आसीत्, भूमे गुरुतर किम अस्ति, तो लिखेंगे माता गुरुतरा भूमेय। ठीक है, पंद्रह, वावात शीघ्रतर किम अस्ति, तो वावात शीघ्रतर मन अस्ति। इसके बाद सोलहवां, आतुरस्य मित्रम क भवति अस्ति, तो लिखेंगे आतुरस्य मित्र भीष्म का भवति अस्ति। इससे बाहर मेरे प्यारे विद्यार्थियों नहीं जाएगा, इस पूरा आप प्रश्न तैयार करके जाइए, बहुत हाईलाइटेड में प्रश्न आप लोगों को बताया हूँ। इसके बाद देखिए इसका काम भी खत्म। अब प्रश्न नंबर आठवां की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर आठवां है करुण अथवा हास्य रस की अस्थायी भाव और परिभाषा बताइए दो नंबर के लिए। चलिए देखते हैं करुण रस और आपका हास्य रस। देखिए दोनों में से कोई एक करना है, करुण रस कीजिए या तो हास्य रस कीजिए, मैं दोनों आप लोगों को बता देता हूँ। ठीक है, चलिए पहले करुण रस हेडिंग डालिए और लिखिए करुण रस किसे कहते हैं कि करुण रस का अस्थायी भाव शोक है। शोक नामक अस्थायी भाव जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव से संयोग करता है तब करुण रस की क्या होती है, निष्पत्ति होती है। उदाहरण में लिखना है आप लोगों को, मणि खोए भुजंग सी जननी, फंसा पटक रही थी शीश, अंधी आज बनाकर मुझको किया न्याय तुमने जगदीश। यह आपका उदाहरण है। स्पष्टीकरण करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, पूरा नंबर कट जाएगा। स्पष्टीकरण में पहला लिखना है अस्थायी भाव, अस्थायी भाव यहाँ पे शोक है। दूसरा है विभाव, विभाव में दो चीज़ आता है, एक आलंबन आता है एक आश्रय। तो आलंबन में श्रवण और आश्रय में पाठक आता है। इसके बाद ख, उसका ख में उद्दीपन, उद्दीपन में है दशरथ की उपस्थिति। इसके बाद तीसरा अनुभाव, अनुभाव में लिखना है सिर पटकना और प्रलाप करना। फिर संचारी भाव स्मृति विषाद आदि। और ये जो आप उदाहरण लिखे ना, तो जस्ट उदाहरण के नीचे आपको ये चीज़ लिखना है कि श्रवण कुमार की मृत्यु पर उनकी माता के विलाप का यह उदाहरण करुण रस का उत्कृष्ट उदाहरण है। तो ये आपका करुण रस देखिए यहाँ पर कंप्लीट हो गया, इतना लिखते थे ना दो नंबर आपका मिल जाएगा। ठीक है, करुण रस हो गया। अब हम आप लोगों को हास्य रस बता देता हूँ। ठीक है, हास्य रस नोट कीजिए, क्योंकि करुण रस हास्य रस दोनों पूछा है। तो हास्य रस लिखेंगे परिभाषा उसका कि हास्य रस का अस्थायी भाव हास्य है। किसी व्यक्ति के विकृत रूप, आकार, वेशभूषा आदि को देखकर हृदय में जो विनोद का भाव उत्पन्न होता है वही क्या कहलाता है, हास्य कहलाता है। यही हास्य नामक अस्थायी भाव जब विभाव, अनुभाव और संचारी भावों से पुष्ट होता है तब हास्य रस की क्या होती है, निष्पत्ति होती है। तो ये तो इसका रहा परिभाषा। और उदाहरण देखिए लिखेंगे, उदाहरण इसका हास्य रस का, बिंद के वासी उदासी तपो व्रतधारी महाबिनु नारी दुखारे, गौतम तिय तरु तुलसी सो कथन सुनी मैं भय मुनिवृत्त सुखारे, है शिला सब चंद्रमुखी परसे पद मंजुल कंज सितारे, कि नहीं बलि रघुनाय कजु करुणा करी कानन को पंगु धारे। तो ये आपका उदाहरण है। ठीक है, चलिए उदाहरण हो जाएगा तो स्पष्टीकरण आपको लिखना पड़ेगा। स्पष्टीकरण में अस्थायी भाव क्या है, हास्य हंसी।
दूसरा विवाह में आलंबन होता है एक आश्रय, तो आलंबन में बिंद के वासी तपस्वी को जाता है और आश्रय तो पाठक को पूरा जाता है। ख है उद्दीपन, उद्दीपन में अहिल्या की कथा सुनना, राम के आगमन पर प्रसन्न होना, स्तुति करना, यही क्या है, उद्दीपन है। और भाव यहाँ पे हंसना के बात कर रहा है। संचारी भाव क्या है यहाँ पे कि स्मृति, चपलता, उत्सुकता आदि। देखिए ये जब उदाहरण आप लिख लेंगे तो उदाहरण, जब उदाहरण कंप्लीट हो जाएगा तो उदाहरण के नीचे ये लाइन लिख दीजिएगा कि विंध्याचल पर्वत पर रहने वाले तपस्वी मुनियों की इस सोच पर हंसी आती है कि श्री राम के चरण स्पर्श से यहाँ की जो सभी शिलाएं हैं अब चंद्रमुखी नारियां बन जाएंगी। तो देखिए यहाँ पे दो नंबर आप लोगों को कंप्लीट हो गया। हमने करुण रस अथवा हास्य रस की अस्थायी भाव और परिभाषा बता दिया। इसके बाद उपमा अलंकार तथा रूपक अलंकार की परिभाषा देते हुए कीजिए। तो देखिए उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, एक होता है उत्प्रेक्षा अलंकार, तीनों बता देता हूँ, ठीक है। चलिए तीनों बता देता हूँ, सत्तर नंबर बिल्कुल आप लोगों का अच्छे से क्लियर हो पाए। चलिए हेडिंग डालिए अलंकार। अलंकार में लिखेंगे उपमा अलंकार, ठीक है। उपमा अलंकार का परिभाषा लिखेंगे लक्षण। तो लिखेंगे कि जहाँ किसी वस्तु या व्यक्ति को किसी अन्य वस्तु या व्यक्ति से समान गुण धर्म के आधार पर तुलना किया जाए या समानता बताई जाए, वहाँ उपमा अलंकार होता है, ठीक है। जैसे मैं राधा के चरण गुलाब के समान कोमल है, देखिए राधा के चरण का तुलना गुलाब के समान कर रहा है तो वहाँ पे उपमा अलंकार होगा। देखिए लिखा है कि यहाँ राधा के चरण की तुलना या समानता किससे, गुलाब से दिखाई गई है, इसलिए यहाँ कौन सा अलंकार है, उपमा अलंकार है। स्पष्टीकरण में आपको वही लिखना है, उपमेय, उपमेय यहाँ पे राधा के चरण है, उपमान यहाँ पे गुलाब है, वाचक यहाँ पे सम्मान है और साधारण जो धर्म है वह है कोमल। इतना पॉइंट अगर लिख देते हैं तो अलंकार आपका क्लियर, मतलब उपालंकार क्लियर, आपको पूरा नंबर मिल जाएगा। सबसे सिंपल होता है रूपक अलंकार, बहुत ही ज़्यादा छोटा होता है रूपक अलंकार। हेडिंग डालिए परिभाषा या लक्षण कि जहां उपमेय में उपमान का भेद रहित आरोप किया जाता है, अर्थात उपमेय और उपमान में अभिन्नता प्रकट की जाए, वहां क्या होता है, रूपक अलंकार होता है। उदाहरण, मुख चंद्र तुम्हारा देख सके मन सागर मेरा लहराता, ये आपका उदाहरण है। स्पष्टीकरण में उपमेय यहाँ पे मुख है, उपमान आपका चंद्र है, बस क्लियर हो गया रूपक अलंकार। चलिए इसी साथ उत्प्रेक्षा अलंकार भी देख लेते हैं डिटेल में। उत्प्रेक्षा अलंकार हेडिंग डालिए परिभाषा या लक्षण। जहाँ उपमेय में उपमान की संभावना की जाए वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार देता है, मतलब उतना उत्प्रेक्षा अलंकार होता है वहाँ पे। और मनु मानो जनु जानो और मनहु जनहु आदि उत्प्रेक्षा के क्या है, वाचक शब्द हैं। उदाहरण में सोहत ओढ़े पितु पटु श्याम सलोने गात और मनो नीलमणि सेल पर आ आतपु परयो प्रभात, ये आपका उदाहरण है। स्पष्टीकरण में उपमेय यहाँ पे क्या है, यहाँ पीला वस्त्र धारण किए हुए कृष्ण श्याम शरीर, यहाँ पे उपमेय है। और उपमान क्या है कि प्रातःकालीन धूप में शोभित नीलमणि शैल, यहाँ पे क्या है आपका उपमान है। तो जैसा कि आपने देखा यहाँ पे कि यह कंप्लीट हो गया उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, तो हमने तीनों बता दिया, उपक रूपक भी बताया, उपमा भी, उत्प्रेक्षा भी बता दिया। अब देखिए सोरठा और रोला छंद की परिभाषा दीजिए। चलिए सोरठा और रोला देख लेते हैं, ठीक है।
तो चलिए यहाँ पे लिखिए छंद, इसे छंद बोलते हैं। छंद में पहला आप रोला हेडिंग डालेंगे, लिखेंगे परिभाषा या लक्षण कि यह जो है चार पंक्तियों वाला एक सममात्रिक छंद है। रोला जो होता है यह चार पंक्तियों वाला एक सममात्रिक छंद है और इसमें आठ चरण होते हैं और इसके प्रत्येक चरण में ग्यारह और तेरह के विराम यति से चौबीस मात्राएं होती हैं। उदाहरण देख सकते हैं आप, ठीक है। इसमें कितनी है, आठ चरण होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। और कह रहा है कि प्रत्येक चरण में ग्यारह और तेरह के विराम यति मात्राएं चौबीस मात्रा होती है, मतलब पहले में ग्यारह फिर दूसरे में तेरह। देखिए पहले उदाहरण नोट कीजिए, क्या है, जीती जाती हुई जिन्होंने भारत बाजी, निज बल से बल मेट विधर्मी मुगल कुराजी, जिनके आगे ठहर सके जंगी न जहाजी, है यह वही प्रसिद्ध छत्रपति भूप शिवाजी। देखिए यहाँ पे मैं बात करूँ तो इसका मतलब होता है दो, दो एक तीन, तीन दो पाँच, दो सात दो नौ, नौ दो ग्यारह। देखिए ग्यारह चार आगे ना मात्रा है, इसमें तेरह होगा, दो दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, दो बारह, एक तेरह, बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए ये आपका रोला है। रोला के बाद आएगा सोरठा। रोला के बाद क्या है, सोरठा है। देखिए सोरठा क्या कह रहा है कि सोरठा अर्ध सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं। इसके प्रत्येक एवं तृतीय चरण में, इसके प्रथम और तृतीय चरण में कितने मात्राएं, ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, तथा द्वितीय एवं चतुर्थ चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। पहले और तीसरे चरण, चरण के अंत में गुरु और लघु आते हैं। पहले और तीसरे चरण के अंत में गुरु और लघु आते हैं और कहीं कहीं पर तुक भी मिलता है। यह दोहे का क्या होता है, उल्टा होता है। चलिए इसका उदाहरण लिखिए कि जे ही सुमिरत सीधी हुई, गणनायक करिवर बंदन बदन, करऊ अनुग्रह सोई, बुद्धि राशि शुभ गुण सदन। देखिए पहले और तीसरे चरण में कितने कितने मात्राएं इसमें बोला था, तो पहले और तीसरे चरण में ग्यारह ग्यारह। तो देख लीजिए पहला है आपका तीसरा है, देखते हैं दो दो चार दो छः दो आठ दो दस एक ग्यारह है कि नहीं, इसमें भी ग्यारह होगा, तीन तीन दो पाँच दो सात एक आठ आठ तीन ग्यारह। और दूसरे चौथे में तेरह तेरह मात्रा होंगे। देखिए दो दो चार दो छः दो आठ दो दस दो बारह एक तेरह है कि नहीं, इसमें भी दो एक तीन तीन दो पाँच एक छः छः दो आठ दो दस दस तीन तेरह, बिल्कुल हमारा सही है। क्लियर हो गया कि नहीं? चलिए यहाँ तक भी सारी चीज़ें क्लियर, मतलब सोरठा और थोड़ा रोड़ा भी हमने बता दिया। अब प्रश्न नंबर नौ की तरफ आइए, निम्नलिखित उपसर्गों में से किन्हीं तीन के मेल से एक एक शब्द बनाइए। अब उपसर्ग आता है तीन नंबर का। अब मैं आपको बताने वाला हूँ महत्वपूर्ण उपसर्ग आप लोगों को, जो कि 2022 बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा, उसको तैयार कर लीजिए। चलिए कुछ महत्वपूर्ण उपसर्ग बता देता हूँ जो कि तीन नंबर के लिए आता है, यही तैयार करके आपको जाना है। अ और अन का, अ और अन मतलब अज्ञान, अकाल, अमूल्य, अनमोल, अनजान और अनपढ़, ये आपका अ और अन का क्या है, उपसर्ग है। सु का उपसर्ग क्या होता है, सुहाग, सुजान, सुपुत्री। इसी तरह अधि का उपसर्ग क्या होता है, अधिनायक, अधिराज, अधिकार। फिर चौथा है अप का, अप का क्या होता है, तो अप का अपहरण, अपराध, अपकार। फिर पांचवा परि, परि का क्या होता है? परिवार, परिजन और परिवर्तन। और छठवां का उप का उप का उपमान हुआ, उपकार, उपहार, ठीक है। यह सब महत्वपूर्ण उपसर्ग था जो कि आप लोगों को दो नंबर का तीन नंबर के लिए पूछा जाता है, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न पूछता है क्या, नौ का क हो गया, नौ का ख, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रत्ययों का प्रयोग करके एक एक शब्द बनाइए। अब महत्वपूर्ण प्रत्यय देखिए मैं लिख के लेकर आया हूँ, यही प्रत्यय आपको याद करके इतना जाना है। पहला आई, आई का चतुराई, चौड़ाई, लंबाई और लिखाई। इसी तरह त्व, त्व का प्रत्यय होता है लघुत्व, महत्व और कवित्व होता है। ता, ता का जो आप लोगों का प्रत्यय है वो सुंदरता, मधुरता और महानता है। आहट और हट का जो आप लोगों का प्रत्यय वो घबराहट, जम जमजाहट, आहट, सरसराहट, ठीक है, ये इसके प्रत्यय हैं। आवट या वट का जो आप लोगों का प्रत्यय है वो सजावट, लिखावट, गिरावट है। आनी का देवरानी, नौकरानी, जेठानी होता है। पन का बचपन, लकड़पन और भोलापन होता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण आप लोगों को प्रत्यय बता दिया जो कि कितने नंबर के लिए पूछता है, दो नंबर के लिए। इसके बाद नौवां का ग, निम्नलिखित में से किन्हीं दो का समास विग्रह कीजिए तथा समास का नाम लिखिए। समास अब तो सबको मालूम है कि मेरे प्यारे विद्यार्थियों समास द्विगु और द्वंद्व दो ही समास आप लोगों के बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। समास में दो ही समास, दो नंबर के लिए आएगा, एक द्विगु समास, दूसरा द्वंद्व समास, ठीक है। देखिए द्विगु समास में कुछ महत्वपूर्ण समास बता देता हूँ। यहाँ पे समस्त पद, यहाँ पे विग्रह लिखेगा। जैसे त्रिनेत्र, ये द्विगु समास है। त्रिनेत्र तीन नेत्रों का समूह, त्रिलोक तीन लोकों का समूह, चौराहा चार राहों का समाहार, नवरत्न नौ रत्नों का समाहार, तो यह समूह कह सकते हैं। त्रिभुवन तीन भवनों का समूह। तो यह आप लोगों का द्विगु समास के कुछ महत्वपूर्ण हमने आप बताया, आप लोगों को द्विगु समास इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है। इतना पांच याद कर लेंगे तो काम बन जाएगा। इसी तरह द्वंद्व समास, द्वंद्व समास में देश विदेश, तो इसका हो जाएगा देश और विदेश। खरा खोटा, तो इसका हो जाएगा खरा और खोटा। इस तरह माता पिता, तो इसका क्या हो जाएगा माता और पिता, तीसरा यहाँ पे है। चौथा रात दिन, तो हो जाएगा रात और दिन। पाप पुण्य, तो पाप और पुण्य, यह क्या आपका आपका द्वंद्व समास है। तो यहाँ पे समास भी क्लियर हो गया ना आप लोगों को, कोई दिक्कत नहीं। समास नौ का ग समास भी क्लियर हो गया होगा। अब आगे ये क्या पूछा है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों के तत्सम रूप लिखिए। अब हमसे क्या पूछा है, तत्सम रूप। अब हम देखेंगे क्या यहाँ पे तत्सम रूप देखने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं तत्सम रूप जो कि महत्वपूर्ण है। देखिए तद्भव और तत्सम जो कि आपको याद करके जाना है। जैसे अछू, अछू का क्या होता है आंसू। अग्नि, अग्नि का आग होता है। ओष्ठ का ओठ होता है। अनाज का अन्न होता है। कर्ण का कान होता है। कर्पूर का कपूर होता है। चरण का चरण होता है। हस्त का हाथ होता है। ठीक है मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ये महत्वपूर्ण आप लोगों को हमने बता दिया तत्सम और तद्भव। चलिए यहाँ तक याद कर लेंगे, आठ याद कर लेंगे तो सब काम बन जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप लोगों का निम्नलिखित में से किन्हीं दो शब्दों के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। अब मैं आप लोगों को महत्वपूर्ण आप लोगों को पर्यायवाची शब्द बता देता हूँ जो कि आपको याद करके 2022 बोर्ड एग्जाम में पहुंचना है, ठीक है। चलिए आइए यहाँ पे पर्यायवाची शब्द दो नंबर के लिए आता है। तो पर्यायवाची शब्द यही याद करके आपको जाना है। आँख का, आँख का लोचन अच्छी नेत्र होता है। जल का पानी नीर जीवन, इंद्र का देवेंद्र सुरेंद्र और देवराज होता है। इसी तरह आकाश का पर्यायवाची शब्द नभ गगन और अंबर होता है। इसके बाद कमल, कमल का सरोज पंकज नीरज होता है। चंद्रमा का चांद मयंक और इंदु होता है। पृथ्वी का वसुंधरा और धरा होता है। गंगा का भागीरथी सुरसरी मंदाकिनी, बादल का जलद धन मेघ और सूर्य का सूरज दिनकर। यही आपको दस महत्वपूर्ण आपको पर्यायवाची शब्द 2022 बोर्ड एग्जाम में पढ़ के जाना है और इसमें से आएगा, आराम से लिख के चले आना है आप लोगों को, ठीक है। चलिए क्लियर हो गया। अगला प्रश्न, तो यहाँ तक क्लियर होगा नौ प्रश्न तक। दसवां हमसे पूछा है, निम्नलिखित शब्दों में से किन्हीं दो के संधि विच्छेद कीजिए और संधि का नाम लिखिए। चलिए महत्वपूर्ण कुछ मैं संधि बता देता हूँ जो कि आपको याद करके 2022 बोर्ड एग्जाम में पहुंचना है। चलिए देखिए संधि, यही संधि आपको एक ही संधि देगा, यड़ संधि। 2022 बोर्ड एग्जाम में एक ही संधि आपका क्या है, यड़ संधि है, जो कि आपको तैयार करके जाना है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। क्या है संधि में? स्वागतम, स्वागतम का होगा सुधन आगतम। स्वागतम का क्या होता है? सुधन आगतम। गुरुवादेश, गुरुवादेश को हो जाएगा गुरुधन आदेश हो जाएगा। प्रत्येक का क्या हो जाएगा? प्रतिधन एक हो जाएगा। यद्यपि पर यदि धन अपि हो जाएगा, ठीक है। अत्याचार, अत्याचार का अतिधन आचार हो जाएगा। अभुदय का अभिधन उदय, कुछ भी आपका यड़ संधि है बस। प्र, प्रत्युत्तम, प्रतिधन उत्तम, उत्तरम, ये क्या है आपका संधि विच्छेद। पित्रादेश का क्या होता है? पितृधन आदेश होता है। अलाकृति का क्या होता है? लीधन आकृति होता है। प्रत्येकम का क्या हो जाएगा? प्रतिधन एकम होता है। यह महत्वपूर्ण हमने आप लोगों को संधि बता दिया जो कि 2022 बोर्ड में पूछा जाएगा, इससे बाहर नहीं जाएगा, ये मेरा वादा है, ठीक है आप लोगों से। क्लियर हो गया। इसके बाद दसवां का ख देखिए, निम्नलिखित शब्दों की चतुर्थी विभक्ति एवं द्विवचन रूप। अब यहाँ पे विभक्ति पूछा है, ठीक है। चलिए मैं कुछ महत्वपूर्ण आप लोगों को विभक्ति बता देता हूँ जो कि आप लोगों को याद करके जाना है। देखिए यही याद करिएगा, मधु का, नदी का, फल का, मती का, ये याद कर लेंगे तो काम बन जाएगा। चलिए मैं लिख के लेकर आया भी हूँ अच्छे तरीके से। शब्द रूप तो इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं? शब्द रूप। आपको याद करना है मति का। मति में क्या होता है, देखिए इधर विभक्ति होती है, इधर एक वचन, इधर द्विवचन, इधर बहुवचन। विभक्ति में प्रथमा विभक्ति, द्वितीय विभक्ति, तृतीय विभक्ति, चतुर्थी विभक्ति, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी और संबोधन होता है। तो चलिए ये मति का आपको याद होना ही चाहिए। मति का क्या होता है कि एक वचन में मतीय, मतीय और मतय, मति ममति मतीय, मत्या मति व्याम मति भी, मते मते मतिभ्याम मतिभ्य, ये दोनों में से कोई होता है, ठीक है, दोनों हो सकता है, ठीक है, घबराइएगा मत। मत्या के या तो मते के बात है कि मत्या चाहे मते, मति व्याम मतिभ्य हो जाएगा। मत्या तथा मते, मत्यो मति नाम, इसका मत्याम मतो, मत्यो और मतीसु हो जाएगा, ठीक है। और हेमत, संबोधन में एक वचन क्या होता है? हेमत, हेमते, और संबोधन में द्विवचन है हेमती, और संबोधन का जो बहुवचन है हेमत मते होता है, ठीक है। तो ये आप लोगों का हम लोग मती को बता दिया। दूसरा जो कि आपको फल को याद करना जाना है, किसका? फल का। फल में वही चीज़ आपका विभक्ति में प्रथमा द्वितीय तृतीय यही चलने वाला है। इधर एक वचन द्विवचन आपका बहुवचन चलने वाला है। तो फलम का क्या जगह? फल का। फलम फले फलानी, फलम फले फलानी, फलेन फलाभ्याम फलेह, फलायम फलाभ्याम फलेभ्य, फलात फलाभ्याम फलेभ्य, ठीक है। इसके बाद फलस्य फलयो फलनाम, फिर फले फलयो फलेसु, फिर हे फल हे फले हे फलानी, ठीक है। ये आप लोगों को क्या है, फल का आपको याद करके जाना है, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। फल के बाद आपको जो याद करके जाना है वो है आपका नदी का, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट नदी का। तो नदी का याद कीजिए, लिखिए नदी में वही चीज विभक्ति में प्रथमा द्वितीय तृतीय चतुर्थी पंचमी षष्ठी सप्तमी संबोधन, इसमें एक वचन द्विवचन बहुवचन। क्या है नदी का नोट कीजिए, नदी नदो नद, नदी में नदयो नदिय, नदा नदी व्याम नदी भीय, नदे नदी व्याम नदी व्य, नधा नदी व्याम नदी व्य, नधा नदे नदीनाम, नधाम नदो नदीसु, हे नदी हे नदो हे नद, ठीक है। चलिए हे नदी हे नदो हे नद, क्लियर हो गया। ये नदी का आपको याद करके जाना वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। चलिए यहाँ पे भी क्लियर हो गया। अब देखिए आपका दिया है आगे, निम्नलिखित शब्दों में से किसी एक धातु लकार पुरुष तथा वचन का उल्लेख करना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग धातु रूप देख लेते हैं। क्या देखेंगे, धातु रूप। देखिए वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट धातु रूप जो है वो आपका पट का आता है, पढ़ना का। पढ़ना का जो लड लकार भूतकाल का होता है सबसे ज़्यादा यही आता है, ठीक है। तो इसमें आपको प्ररूप में डालना है प्रथम मध्यम और उत्तम, और यहाँ पे एक वचन द्विवचन और बहुवचन होता है, ठीक है। तो लिखेंगे पढ़ना का, पढ़ना का हो जाएगा लड लकार भूतकाल में अपठत, तो अपठत अपठतनाम अपठत हो जाएगा। फिर होता है अपठः, तो एक वचन में अपठ हो जाएगा मध्यम में, द्विवचन में अपठतम हो जाएगा और बहुवचन में अपठत हो जाएगा। उत्तम में अफटम अफटाव अफटाम होता है, ठीक है। तो ये आपका भूतकाल में जो लड लकार है उसका हमने पढ़ना का बताया। उसी तरह हंस का भी आपका भूतकाल का सबसे ज़्यादा आता है, ठीक है। तो भूतकाल में हंसना का क्या होता है, वही पुरुष डालिए, पुरुष में प्रथम उत्तम, प्रथम मध्यम उत्तम में पुरुष हैं, और एक वचन द्विवचन और बहुवचन है। तो देखिए किसका, हंसना का, हंसना का होता है एक वचन में प्रथम में अहसत अहसत अहस्ताम अहसन, इस तरह अहस अहस्तम अहस्त, फिर अहसम अहसाव अहसाम। यह महत्वपूर्ण आप लोगों को क्या था, शब्द रूप तथा जो धातु रूप, आई होप क्लियर हो गया होगा। इसके बाद प्रश्न क्या पूछता है, धातु रूप बाद निम्नलिखित में से किन्हीं दो वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद कीजिए। कुछ वाक्य दे रहेंगे उसको संस्कृत में क्या करना पड़ेगा, आप लोगों को अनुवाद करना पड़ेगा। चलिए तो संस्कृत का अनुवाद तो आप लोग कर ही लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए। देखिए आपको निबंध देगा जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट निबंध कौन सा आपको याद करके जाना है, तो पर्यावरण पे याद कर लीजिएगा, कोरोना पे याद कर लीजिएगा, स देखिए स्वास्थ्य और शिक्षा पे याद कर लीजिएगा, वन महोत्सव पे याद कर लीजिएगा। तो आप जरूर से इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है, याद कर लीजिएगा। और चैनल के प्ले लिस्ट पर चल जाइए, ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ वहाँ पे आप लोगों का निबंध, और नहीं जिस पे भी आप लोगों को चाहिए कमेंट कर दीजिएगा, मैं तुरंत आप लोगों को बना दूंगा, ठीक है। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। इसी तरह आप लोगों का यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बारह जो कि लास्ट है कि अपने पठित खंडकाव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर दीजिए। देखिए यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज आता है, अलग अलग जिस डिस्ट्रिक्ट से होंगे तो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट लिए अलग आता है। जैसे हम हम गाजीपुर से हैं, गाजीपुर से मुक्तिदूत खंडकाव्य आता है, ठीक है। तो हमारे यहाँ मुक्तिदूत खंडकाव्य चलता है। आपकी जहाँ जो भी चलेगा आपके क्वेश्चन बैंक में लिखा होगा कि आप जिस डिस्ट्रिक्ट से हैं उस डिस्ट्रिक्ट से अलग अलग चलता है, तो आराम से आप इसको याद कर लीजिएगा, जो कि तीन नंबर दिलाएगा। अब यहाँ से सत्तर में सत्तर नाम बिल्कुल आप लोगों का पक्का हो गया। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, पहली वीडियो अगर नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, उस पहले वाली वीडियो को देखें, इसको देखें तो पूरा आप लोगों का सत्तर में सत्तर मार्क्स पूरा क्लियर हमने करा रखा है। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आई होप आपको क्लियर हो गया। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मिलेंगे एक प्यारे से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।